Good morning to all of you. Welcome to today's lecture of split casing pumps. आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम ये बात करेंगे कि Split casing pumps क्या होते हैं, इन्हें इस नाम से क्यों जाना जाता है, इसके कौन से एडवांटेजेस होते हैं और कौन से डिसएडवांटेजेस होते हैं, split casing pump centrifugal pump से किस तरीके से वेरी करते हैं जो रूटीन सेंट्रीफ्यूगल pumps हम यूज़ करते हैं, and various other things. So starting with today's lecture. सबसे पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि हमारे स्प्लिट केसिंग पंप जो होता है उसमें और नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल पंप में डिफरेंसेस क्या हैं। तो याद रखिएगा कि अगर आप एक नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल पंप देखते हैं तो एक नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल पंप के केस में ये आपका सक्शन हो गया, ये आपका डिस्चार्ज हो गया, ये आपका पंप का केसिंग है, ये आपका इम्पेलर यहाँ पे लगा हुआ है। ये आपका नॉर्मल सेटअप होता है जो एक सेंट्रीफ्यूगल पंप का होता है। इसके केस में आप देखेंगे तो पूरा का पूरा आपका सक्शन का नोज़ल, डिस्चार्ज का नोज़ल और जो आपका इम्पेलर लगा हुआ रहता है, ये पूरा का पूरा एक सिंगल चैम्बर के अंदर ये पूरा का पूरा सिस्टम प्लेस्ड होता है। बट अगर आप Split casing pumps की बात करते हैं तो याद रखिएगा Split casing pumps के केस में ऐसा नहीं होता है। Split casing pumps के केस में जैसे ये आपका पंप का सक्शन हुआ, आफ्टर that यहाँ पे दो सेपरेट चैम्बर्स होते हैं। यहाँ पे आपका याद रखिएगा यहाँ पे एक सिंगल चैम्बर होता है, बट यहाँ पे टू डिफरेंट चैम्बर्स होते हैं। यहाँ से लिक्विड आपका टू डिफरेंट चैम्बर्स में जाता है। आफ्टर that ये सेंटर में आपका इंपेलर लगा हुआ है, ये इंपेलर आपका रोटेट करता है, जिस रोटेशन की वजह से ये दोनों चैम्बर से ये लिक्विड सक करता है, because यहाँ पे जो आपका बीच में इंपेलर लगा हुआ है वो बोथ साइड्स से सक्शन करता है। ये वैसा इंपेलर लगा हुआ है। इंपेलर्स दो तरीके के, के होते हैं, एक आपका सिंगल साइड सक्शन इंपेलर होता है, एक होता है आपका डबल साइड सक्शन इंपेलर्स। तो ये आपका डबल साइड सक्शन इंपेलर लगा हुआ है, ये दोनों तरफ से लिक्विड को सक करेगा और फाइनली ये उसको उठा के बाहर की तरफ फेंक देगा due to its centrifugal action. ये ऊपर की तरफ ये आपका कूलिंग के लिए कॉइल्स लगी हुई हैं जो आपके ग्लैंड की कूलिंग के लिए दी जाती हैं, जो आपके हीटिंग के इफेक्ट को नलीफाई करते हैं। इसको Split casing pumps इस तरीके से बोलते हैं। ये आपका horizontal type split casing pump है, because यहाँ पे ये जो पूरी की पूरी आपकी केसिंग की असेंबली है, इसको आप देखिए आपने दो पार्ट्स में स्प्लिट करके रखा हुआ है। टॉप का पार्ट अलग है, बॉटम का पार्ट अलग है। मतलब अगर आपको इस पंप में कभी भी कोई भी तरीके का मेंटेनेंस करना है तो जस्ट आप इसकी हाफ केसिंग को खोल के ओपन कर सकते हैं और इसे ईजिली तरीके से आप इसका मेंटेनेंस कर सकते हैं। अब नेक्स्ट स्लाइड में मैं इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा।
अगर हम बात करते हैं वर्किंग Split casing pumps की, तो इसको गौर से देखिएगा। ये देखिए, ये लिक्विड आपका इस तरीके से मूव करता है, लिक्विड आपका साथ में मूव करता है दोनों तरफ की जो आपके केसिंग्स हैं उसमें। ये देखिए, ये वन बाई वन मैंने दिखाया, बट ये जो आपका मूवमेंट है ये बिल्कुल साथ में होता है। लिक्विड यहाँ से एंटर करता है, लिक्विड आपका यहाँ से एंटर करता है और यहाँ पे और यहाँ पे लिक्विड आपका बिल्कुल साथ में दोनों पोजीशंस में लिक्विड आपका मूव करता है। जैसा ही आपका आपका जो लिक्विड है वो इन दोनों के दोनों यहाँ पे ये जो चैम्बर्स बने हुए हैं इन दोनों चैम्बर्स में आपका लिक्विड मूव कर जाता है। उसके बाद में अगले एक्शन में आप देखेंगे कि आपका ये जो इम्पेलर है, इस इम्पेलर, ये जो सेंटर में आपका ये जो इम्पेलर लगा हुआ है, इस इम्पेलर की मूवमेंट की वजह से ये दोनों तरफ से आपका जो मटेरियल है उसको सक करता है। दोनों तरफ से लिक्विड ये इम्पेलर सक करता है due to centrifugal action, because centrifugal pumps के बेस के, के केस में हाई वेलोसिटी में जब आपका इम्पेलर घूमता है तो वहाँ पे एक निगेटिव सक्शन का जोन क्रिएट होता है। सेम यहाँ पे भी हो रहा है, आपका इम्पेलर रोटेट कर रहा है, ये आपका डबल सक्शन इम्पेलर है, इसके रोटेशन की वजह से दोनों तरफ के जो आपके चैम्बर्स है उसमें जो भी लिक्विड प्रेजेंट है वो आपका सेंटर की तरफ इम्पेलर सक करता है और सक करने के बाद में इम्पेलर इसको बाहर की तरफ डिस्चार्ज कर देता है। ये जो डिस्चार्ज वाला पोर्ट है वो बेसिकली बैक साइड में रहता है, जो इस डायग्राम में नहीं दिखाई दे रहा है, इसीलिए मैंने इसको ये साइड के डायग्राम में दिखाया। ये देखिए, ये आपका सक्शन पोर्ट हुआ तो ये आपका डिस्चार्ज पोर्ट हुआ जस्ट बैक में। Same you can see here also, ये आपका सक्शन पोर्ट है तो ये आपका डिस्चार्ज पोर्ट है। इन दोनों डायग्राम्स में ये चीज़ आप इजीली देख सकते हैं। ये जो ऊपर आपकी कॉइल्स दी हैं ये कूलिंग के लिए दी दी जाती हैं ताकि आपका जो पंप है उसकी ग्लैंड्स गर्म होके डैमेज ना हो। तो ये जो था ये बेसिकली Working Principle था जिस पे मेरा स्प्लिट केसिंग पंप काम करता है। अगर आप और ज़्यादा डिफरेंसेस देखेंगे नॉर्मल पंप्स में और स्प्लिट केसिंग पंप्स के केस में, तो याद रखिएगा कि स्प्लिट केसिंग पंप्स के केस में यहाँ पे आप ये देखिए कि ये दोनों साइड में, इसमें दोनों साइड में आपके ग्लैंड फिटिंग्स होते हैं, जबकि जो नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल पंप्स होते हैं उसमें खाली एक साइड में ग्लैंड फिटिंग होता है। इसमें आपकी दोनों साइड में बेरिंग्स दी हुई रहती हैं, जबकि नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल पंप में आपका एक ही साइड में दोनों की दोनों बेरिंग्स होती हैं। मूविंग टू नेक्स्ट स्लाइड, ये देखिए ये फाइनल इस तरीके से। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में मूव करते हैं। एडवांटेजेस अगर हम बात करते हैं split casing pumps horizontal type की, तो याद रखिएगा इसके काफ़ी ज़्यादा एडवांटेजेस हैं ओवर नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल पंप्स में। पहला, top half of the casing is easy to remove for inspection. कभी भी आपको किसी भी तरीके का इंस्पेक्शन करना है या कुछ भी करना है तो आप आराम से टॉप हाफ ऑफ केसिंग खोल सकते हैं और अपने पंप को चेक कर सकते हैं। इसकी जो एफिशिएंसीज होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा हायर होती हैं in comparison to normal centrifugal pumps. Due to its dual eye dual suction, because आपकी केसिंग दो पार्ट्स में डिवाइड है तो जो सक्शन रहता है वो भी आपका दो पार्ट्स में होके जाता है, दोनों चैम्बर्स में जाता है जहां से आपका जो इंपेलर है वो सक करता है। Due to dual eye impeller design they are lower negative positive suction head, जिसकी वजह से इसको low negative positive suction head की ज़रूरत पड़ती है। इसके केस में जो आपका शाफ्ट होती है वो काफ़ी छोटे साइज़ की रहती है in comparison to normal centrifugal pumps, जिसकी वजह से उसके जो डिफ्लेक्शन होने के चांसेस रहते हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम होते हैं। इसमें आपका जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो इंपेलर रहता है वो बिल्कुल सेंटर पे रहता है और उसके दोनों साइड से आप बियरिंग्स और ग्लैंड्स से उसको सपोर्ट करते हैं, जिसकी वजह से आइदर पंप के सील जाने के चांसेस या फिर आपकी बियरिंग्स के डैमेज होने के चांसेस बिल्कुल नेग्लिजिबल हो जाते हैं। इंपेलर आपका बिल्कुल सेंटर पे रखा हुआ रहता है, जिससे जब आपका जो वो लिक्विड सक करता है तो आपका बराबर साइड से फोर्स आपके इंपेलर के ऊपर पड़ती है, जिससे इंपेलर के डिसबैलेंस होने की वजह से या फिर इम्बैलेंस्ड लोड इंपेलर पे पड़ने की वजह से सील डैमेज होने के चांसेस बिल्कुल नेग्लिजिबल हो जाते हैं। इसका जो मेंटेनेंस होता है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है, because इसका मेंटेनेंस करने के लिए आपको जस्ट टॉप का केसिंग खोलने की ज़रूरत है और, और आप वहाँ से ही ईजिली इसका मेंटेनेंस कर सकते हैं। It is good to use for high flow applications. जहाँ पे भी आपको हाई फ्लो की ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे इसको काफ़ी ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। इसमें एफिशिएंसी हाई होने की वजह से इसका पावर कंजम्पशन कम होता है एंड इसका जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम होता है। Moving to next slide. अगर हम डिसएडवांटेजेस की बात करते हैं तो इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। लाइक like, इसके केस में आपका कई बार ऐसी पॉसिबिलिटीज़ रहती हैं कि अगर बराबर तरीके से लिक्विड सक नहीं हुआ है तो आपके इंपेलर के ऊपर जो लिक्विड इन कर रहा है उसकी वजह से इम्बैलेंस्ड फोर्सेस लग सकती हैं। अगर आपका किसी भी तरीके से बराबर सकिंग नहीं हो रही है लिक्विड की तो, तो आपके सील जाने के चांसेस पॉसिबल हैं कि सील डैमेज हो सकती है, बट ये होने के चांसेस काफ़ी कम रहते हैं, बिल्कुल रेयर केसेस में ऐसा ऑब्जर्व किया जाता है। ये नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल pumps के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा हैवियर होते हैं। इसका जो कॉस्ट होता है वो नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल pumps के केस में काफ़ी ज़्यादा होता है और इसके लिए जो स्पेस आपको चाहिए रहती है वो काफ़ी ज़्यादा चाहिए रहती है इसके इंस्टॉलेशन के लिए। अब हम बेसिकली ये बात करते हैं कि Split casing pumps और नॉर्मल पंप्स में हमारे डिफरेंसेस क्या होते हैं। तो याद रखिएगा कि स्प्लिट केसिंग पंप के केस में जो आपका इंपेलर होता है ये डायरेक्टली माउंट होता है आपके शाफ्ट के ऊपर, बट नॉर्मल पंप्स के केस में जो आपका इंपेलर है वो बिल्कुल शाफ्ट के एंड में माउंट होता है, जिसकी वजह से आपका Split casing pumps के केस में मेरे को बियरिंग्स की और आपका सील की लाइफ ज़्यादा मिलती है, बट नॉर्मल पंप्स के केस में ये मेरे को कम मिलता है।
सेकेंड, इसके केस में Split casing pumps के केस में मेरी दो सील्स और दो बीरिंग्स होती हैं, मीन्स दो साइड मेरा सील्स और दो साइड बीरिंग्स प्रेजेंट होती हैं। बट नॉर्मल पंप्स के केस में मैं दो बीरिंग्स यूज़ करता हूं और एक सिंगल यूज़ कर सील यूज़ करता हूं। अगर मैं फ्लो की बात करता हूं तो जहां पे भी हाई फ्लो की ज़रूरत होती है, like more than five thousand gallons per minute, तो वहां पे मैं Split casing pumps का यूज़ करता हूं। बट वो सारे केसेस जहां पे मेरे को लो फ्लो की ज़रूरत पड़ती है, like fifteen hundred gallons per minute से कम फ्लो, वहां पे मैं नॉर्मल पंप्स का यूज़ करता हूं। इनका जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट होता है Split casing pumps का वो काफ़ी ज़्यादा होता है, बट नॉर्मल पंप्स का स्प्लिट जो कॉस्ट होता है इंस्टॉलेशन वो कम होता है। Split casing pumps का कॉस्ट इसलिए बढ़ जाता है because इसका आप देखेंगे तो ये काफ़ी हैवी बॉडी का होता है, प्लस इसमें आपका सील्स, आप दो सील्स यूज़ करते हो, इसलिए इसका कॉस्ट आपका ज़्यादा होता है। नेक्स्ट, एक बार इसका इंस्टॉलेशन कॉस्ट तो ज़्यादा होता है बट इसका जो मेंटेनेंस कॉस्ट होता है वो काफ़ी कम रहता है। लेकिन नॉर्मल पंप्स के केस में जस्ट रिवर्स है, इंस्टॉलेशन कॉस्ट शुरू में कम है लेकिन अगर मेंटेनेंस आया तो काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ता है। इसका जो मेंटेनेंस है Split casing pumps का वो काफ़ी ज़्यादा ईजी रहता है, जस्ट आपको खोलना है केसिंग को और उसका मेंटेनेंस कर देना है। बट इसके केस में आपको पूरा का पूरा पंप आपको डिसमेंटल करके ही आप उसका मेंटेनेंस कर पाओगे। Split casing pumps के केस में आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत पड़ती है because वो नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल पंप से काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं। सो होप आपको आज का मेरा लेक्चर अच्छा लगा होगा। आज के लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ में। Till then good bye, have a nice day.